पाएँ। पेपर लीक जैसी समस्याएँ जो दुर्भाग्यपूर्ण है वो ना हो और टाइम से रिजल्ट निकाले जाएँ। कभी भी कोई सिस्टम परफेक्ट नहीं होता है, धीरे धीरे सिस्टम इवॉल्व होता है। बस खाली सिस्टम को स्टडी करके उसको पुख्ता करने की ज़रूरत है। I am sure we will succeed in this.
मौजूद है इस वक्त राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड कार्यालय के अंदर। नया पद, नई शुरुआत। खैर, जिम्मेदारियां बदलती रहती है और जिम्मेदारियां बदलने के बाद में उसका बोझ भी उतना ही ज़्यादा होता है। पद बदल गया है और इसके बाद अब राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष मेजर जनरल आलोक राज जी हैं। उन्हीं से आज खास बातचीत के लिए हम आए हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है। नया पद है, नई शुरुआत है, नई जिम्मेदारी है, दूसरा घर आ गया है एक तरीके से। कैसा महसूस कर रहे हैं पुराने घर और इस घर के अंदर?
अच्छा लग रहा है कि एक नई नई शुरुआत हो रही है। Second innings of my life. First innings बहुत अच्छी थी, बहुत खूबसूरत थी। तकरीबन 40 साल मैंने आर्मी में सर्विस किया और मेरा वो कार्यकाल 40 साल का बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छे अनुभव रहे, बहुत कुछ सीखा मैंने और ख़ास करके ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी और उसी के उसी के चलते मुझे लग रहा है कि जो मुझे नया <clears throat> पदभार दिया गया है, नई जिम्मेवारी सौंपी गई है, उसको करने में मुझे बहुत आसानी रहेगी क्योंकि मैं जो अनुभव वहाँ के लेकर आया हूँ उसको देखते हुए काफ़ी आसान रहेगा यहाँ पर काम करना। लेकिन हर एक हर एक पद, हर एक घर या हर एक जॉब उसकी अलग रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उसकी अलग करने का तरीका होता है काम करने का और मुझे सीखने का बहुत शौक़ है, तो मुझे उम्मीद है कि मैं हर रोज़ कुछ ना कुछ सीखूंगा और अपने अनुभव और नए सीख से कोशिश करूंगा कि मैं अपनी जो हमारे सरकार की आकांक्षाएं हैं, हमारे अभ्यर्थियों की आकांक्षाएं हैं, उस पर हम खरा उतरें।
सर, सवालों के कटघरे में बड़ी बार राजस्थान चयन बोर्ड जो है रहा है और शायद राजस्थान सरकार को भी ये लंबे समय से उम्मीद थी कि कोई ऐसा ऐसा व्यक्ति को जिम्मेदारी मिले जो ये सारे जो सवाल खड़े हो रहे हैं उनके जवाब भी मिल जाए जनता को। और साथ के अंदर आप जो है भारतीय सेना से पहले ताल्लुकात रखते हैं, तकरीबन उनचालीस साल का जीवन आपने भारतीय सेना को दिया और उसके बाद में अब यहाँ पर आप आए हैं, तो वो सवाल जिनके सवाल खड़े हो रहे थे उनके जवाब तो खैर जनता को मिल ही गए होंगे, क्योंकि डिसिप्लिन का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहता है हर जीवन के अंदर। तो शायद वो सवाल अब ख़त्म हो जाएंगे या फिर जो पहले जो खबरें आया करती थी वो नेगेटिव से पॉजिटिव में बदलाव आएगा उनमें थोड़ा बहुत।
तो मैं कहना चाहूँगा कि जो पदाधिकारी होते हैं, <clears throat> अध्यक्ष होते हैं, चाहे वो किसी भी सर्विस के हों, सभी अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि उनका जो बोर्ड है, उनका जो कार्यकाल है, उनका जो फंक्शनिंग है वो अच्छा रहे, चाहे वो किसी भी सर्विस से हों। तो मैं कह सकता हूँ बहुत कॉन्फिडेंस है कि जो मेरे से आउट गोइंग chairman थे उन्होंने बहुत ही अच्छे से इस पदभार को संभाला था और अच्छी अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि सारी परीक्षाएं टाइम पर हों, पेपर लीक ना हो, रिजल्ट्स टाइम से निकाले जाएं और काफ़ी मुझे जो बताया गया काफ़ी हद तक वो सफल रहे और मेरी भी कोशिश यही होगी कि मेरे कार्यकाल के दौरान सभी परीक्षाएँ टाइम से करवा पाएँ, पेपर लीक जैसी समस्या जो दुर्भाग्यपूर्ण है वो ना हो और टाइम से रिजल्ट निकाले जाएं। और इसके लिए जो एसओपी बनी हुई है, जो पॉलिसी बनी हुई है, हम उसके मुताबिक चलेंगे। और जैसे हर एक सिस्टम में होता है, कभी भी कोई सिस्टम परफेक्ट नहीं होता है, धीरे धीरे सिस्टम इवॉल्व होता है। यहाँ का जो ये ऑर्गेनाइजेशन है वो 2014 का बनाया हुआ है और अभी 10 साल भी पूरे नहीं हुए, लेकिन उन्होंने काफ़ी अच्छी तरक्की की है। काफ़ी बड़ी संख्या में उन्होंने एग्ज़ाम्स कराए हैं, काफ़ी बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों को उन्होंने आकांक्षाओं पर खरे उतरे हैं। और जैसे मैंने बोला कि कोई सिस्टम परफेक्ट नहीं है, हम भी कोशिश करेंगे कि इसमें परफेक्शन लाने की कोशिश की जाए और कहीं कोई लूप होल्स हैं, कहीं कोई कमियां हैं, कोई त्रुटियां हैं, उनको हम आइडेंटिफाई करेंगे और उनको एड्रेस करेंगे।
पेपर लीक की आपने अभी जिक्र किया, तकरीबन 16 से ज़्यादा पेपर लीक राजस्थान के अंदर जो पिछले साढ़े चार साल के राजस्थान गहलोत सरकार के कार्यकाल में रहे हैं और उम्मीद करते हैं शायद इसके अंदर अब आगे से ऐसी चीज़ें ना निकल कर नहीं आएगी सामने। कौन सा नया रोड मैप तैयार किया जा रहा है आपके थ्रू और कौन सी नई चीज़ें हैं जो शायद इस जो बच्चों को इस सबसे ज़्यादा समस्या इसी को लेकर होती है, इसी को लेकर राजस्थान में बवाल भी होता है और इसी को लेकर चर्चाओं के अंदर भी जो है हर चीज़ रहती है, कौन से नए रोड मैप के थ्रू इनके ऊपर जो है रोक लगाई जाएगी?
तो पेपर लीक जैसे मैंने बोला बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, नहीं होना चाहिए और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि दोबारा ऐसा कभी ना हो। The volumes are very high, numbers बहुत ज़्यादा हैं, राज्य बहुत बड़ा है और उसी माफिक इसीलिए चैलेंजेस भी काफ़ी बड़े बड़े हैं और उसके लिए बहुत ही पुख्ता व्यवस्था की ज़रूरत है। और चूँकि मेरा दूसरा दिन है, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बोल सकता कि हम क्या क्या इसके रोड मैप होगा और क्या क्या हम स्टेप्स लेंगे। सिर्फ ये कह सकता हूँ कि जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसको हम स्टडी करके और उसको हम समझ के और भी रोबस्ट बनाएंगे और ऐसे लूपहोल जहाँ पर कि कोई पॉसिबिलिटी हो पेपर लीक होने की, उसको आइडेंटिफाई करके उसको हम प्लग करने की कोशिश करेंगे। और मैं नहीं समझता कि ये बहुत बड़ा काम है, ऐसा हो सकता है। बस खाली सिस्टम को स्टडी करके उसको पुख्ता करने की ज़रूरत है। I am sure we will succeed in this.
हाँ सर, पहली बार किसी अधिकारी को भारतीय तबके से जो है जो राजस्थान चयन बोर्ड के अंदर, यहाँ कर्मचारी चयन बोर्ड के अंदर लगाया गया है। शायद इस नज़रिए से देखा गया होगा कि अगर कोई आर्मी से या फिर भारतीय सेना से कोई व्यक्ति है तो जाहिर सी बात है डिसिप्लिन का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा है और महत्व भी है वहाँ पर, क्योंकि ऐसे हर कोई भारतीय सेना के अंदर रुक नहीं सकता, टिक नहीं सकता। और चूँकि आपका कार्यकाल तो उनचालीस साल का रहा है तो आप तो भली भांति से रग रग से वाकिफ़ हैं उन तमाम चीज़ों से। तो क्या सर एक मुख्य बिंदु यही रहा और आपको कब आभास हुआ कि अब नई जिम्मेदारी कुछ इस प्रकार की रहने वाली है?
तो आ, मैं कई बार पहले भी बता चुका हूँ बाकी दूसरे चैनल्स के ऊपर कि जो भारतीय सेना हो, चाहे वो आर्मी, चाहे नेवी और एयरफोर्स, सभी को प्रशासनिक अनुभव होता है और सभी में काबिलियत होती है इस तरह के अपॉइंटमेंट्स को करने की। और यही नहीं कि सिर्फ वो फायरिंग करते हैं, परेड करते हैं, ड्रिल करते हैं, वो human resource development, selection, recruitment, ये सारे प्रोसेसेस के अंदर काफ़ी सारे ऑफिसर्स हमारे इन्वॉल्व होते हैं। तो अनुभव तो हमारा होता है और डिसिप्लिन यस बहुत हाई स्टैंडर्ड का होता है, बहुत अच्छा होता है। और मैं इसका, मुझे बहुत गर्व है कि भारतीय सेना के अंदर डिसिप्लिन और हमारा जो प्राइड है बहुत हाई होता है। लेकिन मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है कि जो वहाँ पर सेना में वो सिविल तबके में या ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में नहीं होता है। ये एक कल्चर की बात होती है। और मैं कह सकता हूँ कि जैसे जितना मेरा भी अनुभव यहाँ पे रहा आकर देखने का, यहाँ पर काफ़ी डिसिप्लिन एग्जिस्ट कर रहा है, एक टीम एफर्ट मैं देखने को मुझे मिल रहा है और सभी बहुत ही मिलजुल कर अच्छा काम कर रहे हैं। और जो मेरा आभास है वो मुझे बस अपॉइंटमेंट के थोड़ा पहले ही पता लगा था, और लेकिन इसके अलावा मैं बहुत ज़्यादा मुझे जानकारी नहीं है। जो भी सरकार ने सोचा होगा, जो उनकी प्रक्रिया रही होगी, जो उनका सिलेक्शन प्रोसेस रहा होगा, उसके बारे में सरकार को ही मालूम है, मुझे बहुत ज़्यादा नहीं मालूम है।
आखिरी सवाल रहेगा आलोक जी, चूँकि जिम्मेदारी भी अब बड़ी है और साथ के अंदर उम्मीद भी लोगों को ज़्यादा है आपसे, कई परीक्षाएं ऐसी हैं जिनके अभी तक रिजल्ट जारी नहीं हुए, Aachar Sanhita लगने को आई और साथ के अंदर कई परीक्षाएं हैं जिनके परिणामों के अंदर रुकावट आ रही है, कब तक उनका समाधान हो जाएगा? क्योंकि उम्मीद बहुत ज़्यादा आपसे अभी जो युवा वर्ग के लोग हैं, विद्यार्थी हैं, वो आपसे लगाए बैठे हैं।
तो आ, मैं कहना चाहूँगा कि आ, जो एक एग्जामिनेशंस के बाद में रिजल्ट को डिक्लेयर करने का प्रोसेस होता है, उसको थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि वो अपन ऐसे नहीं कर सकते कि एग्ज़ाम ख़त्म हुआ और डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि उसमें कई बार अपने को चेक करना पड़ता है, रीचेक करना पड़ता है, कोई पॉसिबिलिटी होती है, त्रुटियाँ होती हैं, कोई पॉसिबिलिटी ऑफ रॉन्ग आंसरिंग होती है, उन सबको देखना पड़ता है। तो एक थोड़ा प्रोसेस है, लंबा प्रोसेस है और उसको मद्देनज़र कई बार टाइम लगता है। मैंने आके जब चेक किया तो मुझे बताया गया कि जो प्रोसेस ऑन है और शीघ्र अतिशीघ्र उन सब का रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। और इस बात का आभास भी सभी को है <clears throat> कि मॉडल code of conduct लग सकता है और उसके बाद परेशानी बढ़ सकती है। तो इस बात से सब सरोकार रखते हैं, जो यहाँ के जो स्टाफ है, यहाँ के जो ऑफिसर्स हैं, सबको इस बात का वो चाहते हैं कि हमारे अभ्यर्थी परेशान ना हो और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम जितना जल्दी हो सके इन सब के रिजल्ट निकाल सकें।
Aachar Sanhita से पहले।
हाँ, तो यही हमारा, हम भी इस बात, जैसे मैंने बताया, हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं कि Aachar Sanhita लगेगी, तो हमारी यही कोशिश है, पुरजोर कोशिश है कि अनलेस कोई बहुत बड़ा टेक्निकल रीज़न आ जाए, हम कोशिश यही कर रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके रिजल्ट्स को निकाला जाए।
तो ये थे हमारे साथ के अंदर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष, नई जिम्मेदारी और साथ में अपना अनुभव भी साझा किया। पुराने भारतीय सेना से उनचालीस साल का एक्सपीरियंस अब जो है यहाँ पर कारगर साबित होगा, क्योंकि उम्मीद जो लोगों को, अभ्यर्थियों को और युवाओं को बहुत ज़्यादा है। साथ ही Aachar Sanhita लगने वाली है, तो रिजल्ट से लेकर जो परिणाम जो अभी पेंडिंग में है उनकी भी उम्मीद बहुत ज़्यादा है, तो वो भी Aachar Sanhita से पहले आने की पूरी कोशिश है, पूरे प्रयास हैं। और शायद अब जो राजस्थान के युवा हैं, राजस्थान के अभ्यर्थी अभ्यर्थी हैं, पेपर लीक जैसे घटनाओं का अब सामना शायद उनको नहीं करना पड़ेगा, शायद उसके ऊपर अब अल्पविराम लगेगा, क्योंकि एक नई उम्मीद के साथ अपने भविष्य की रेखाओं को खींचकर वो युवा उस तक पहुंचने की कोशिश करता है जहां अपने सपनों को सजो कर रखता है, अपने सपनों का घर बनाता है। तो उसके ऊपर कहीं ना कहीं सवाल खड़े होते हुए दिखाई दे रहे थे, तो अब उसके ऊपर शायद अल्पविराम लगेगा। मेरे सहयोगी कुलदीप सिंह के साथ मैं दीपक कुमार, Navtej TV, जयपुर।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.